एक सीकर ने प्रश्न पूछा है, अगर दुख बताने लायक ना हो, बहुत एम्बैरसिंग हो, तो क्या उसे दूर करना पॉसिबल है? देखिए, जहां तक दुख के बताने लायक ना होने का सवाल है, तो शायद आपका आशय ये है कि दुख बहुत ही private nature का है, बहुत ही व्यक्तिगत नेचर का है और बहुत ही एम्बैरसिंग है। चूंकि दुख private nature का है और एम्बैरसिंग है, व्यक्तिगत है, इसलिए आप इस दुख को अकेले सह रहे हैं और आपको लगता है कि ये दुख सिर्फ आपका अपना दुख है और दुनिया में शायद ऐसा दुख किसी और के साथ नहीं है, इसलिए आप इसको व्यक्तिगत मान करके इस दुख को लंबे समय तक झेल रहे हैं। रही बात इस दुख को दूर करने की पॉसिबिलिटी की, तो मैं आपका ध्यान एक चीज की तरफ दिलाना चाहूंगा। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि अगर परिस्थितियां एकदम वैसी ही हों जैसी कि आपके साथ हों, तो ये जो घटना आपके साथ हुई है या जो दुख आपको मिला है, ये दुख किसी दूसरे को मिल सकता है कि नहीं, अगर परिस्थिति एकदम एकदम सेम हो तो? तो आप इसका जवाब देंगे कि भाई अगर परिस्थिति एकदम सेम हो तो ये घटना दूसरे के साथ भी हो सकती है, जैसे आपके साथ हुई वैसे ये घटना दूसरे के साथ हो सकती है, किसी तीसरे के साथ भी हो सकती है, अगर परिस्थिति एकदम सेम हो, जैसे कि परिस्थितियां आपके साथ एकदम सेम थी, जैसी आपकी मजबूरियां थी, जैसी आपकी व्यक्तिगत परिस्थितियां थी, वैसे ही अगर एग्जैक्टली दूसरे के साथ भी परिस्थितियां हो तो वही घटना उसके साथ, ये सेम नेचर की घटना उसके साथ भी हो सकती है, किसी तीसरे के साथ भी हो सकती है, किसी के भी साथ हो सकती है। तो अगर आप कहते हैं कि हाँ, अगर परिस्थितियां सेम हो तो ये घटना किसी के भी साथ हो सकती है, तो इससे एक बात का पता चलता है, और वो बात क्या है? वो बात यह है कि जब एक गिवन सेट ऑफ सर्कमस्टेंसेस में, एक दी हुई परिस्थिति में, गिवन परिस्थिति में कोई घटना सेम तरीके से बार बार अपने आप को रिपीट करे, तो वो सिर्फ कोई घटना नहीं है, वो एक लॉ है, वो एक नियम है, वो एक ऑर्डर है। इसका मतलब ये जो आपके साथ घटना हुई, ये घटना एक लॉ है, एक ऑर्डर है, क्योंकि अगर ये लॉ या ऑर्डर ना होता तो उसी परिस्थिति में किसी दूसरे के साथ होने की संभावना नहीं होती, लेकिन चूंकि ये किसी दूसरे व्यक्ति के साथ भी उसी सेम परिस्थिति में घटने की संभावना है, इसलिए इसको हम एक लॉ कह सकते हैं, एक ऑर्डर कह सकते हैं। अब सवाल यह है कि इस लॉ को किसने क्रिएट किया? क्या इस लॉ को आपने क्रिएट किया, या इस लॉ को आपके पेरेंट्स ने क्रिएट किया, या आप इस लॉ को किसी जानवर ने क्रिएट किया, या इस लॉ को किसने क्रिएट किया? तो आपको पता चलेगा कि नहीं, लॉ को कोई क्रिएट नहीं करता, लॉ तो अनक्रिएटेड है, इसे किसी ने क्रिएट नहीं किया, ये हमेशा से है, चिरकाल से है, ये अनंत काल से है लॉ। लॉ को कोई क्रिएट नहीं करता है।
तो जब लॉ को कोई क्रिएट नहीं करता तो लॉ का फिर नेचर क्या है? तो थोड़ा सा डीप में अगर आप स्टडी करेंगे तो आपको पता चलेगा कि लॉ को हम इस प्रकार डिफाइन कर सकते हैं। जीवन का जो नेचर है वो फॉर्मलेस है, निराकार है। तो जब जीवन का नेचर निराकार है तो निश्चित रूप से जीवन हमेशा इस बात का प्रयास करता है कि वो हर परिस्थिति में अपने निराकार स्वरूप को मेंटेन करने की कोशिश करे, हर परिस्थिति में अपने निराकार स्वरूप को कायम करने की कोशिश करे। इसी निराकार स्वरूप को कायम करने की स्थिति को हम लोग लॉ कहते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि हर परिस्थिति में जीवन जब अपने निराकार स्वरूप को मेंटेन करने की कोशिश करता है तो इसी मेंटेनेबिलिटी को हम लॉ का नाम देते हैं या ऑर्डर का नाम देते हैं। और चूंकि जीवन ईश्वर ही है, जीवन और ईश्वर में कोई अंतर नहीं है, क्योंकि जीवन का मतलब है मेकर और मटेरियल दोनों मिला करके जीवन कहलाता है। और मेकर और मटेरियल को दोनों को एक साथ अगर हम स्टडी करें तो एक साथ ही दोनों हैं हमेशा, तो इसलिए हम उसको ईश्वर कहते हैं। तो इसका मतलब हर लॉ जो है वो ईश्वर सृष्टि है, उसको किसी ने क्रिएट किया नहीं है, वो तो ईश्वर की द्वारा क्रिएटेड सृष्टि है, ईश्वर के द्वारा किया गया क्रिएशन है। तो इसका मतलब हर लॉ जो है वो ईश्वर सृष्टि है। अब अगर लॉ ईश्वर सृष्टि है तो क्या आप ईश्वर सृष्टि को व्यक्तिगत रूप से ले सकते हैं? आप उसको पर्सनली ले सकते हैं, प्राइवेटली ले सकते हैं? अगर आप ईश्वर सृष्टि को प्राइवेटली ले रहे हैं तब तो आप माउंटेन को भी प्राइवेटली ले सकते हैं, आप रिवर को भी प्राइवेटली ले सकते हैं, आप समुंदर को भी प्राइवेटली ले सकते हैं, आप आसमान को भी प्राइवेटली ले सकते हैं, आप बादल को भी प्राइवेटली ले सकते हैं, हवा को भी प्राइवेटली ले सकते हैं, सूरज को भी प्राइवेटली ले सकते हैं। लेकिन क्या आप सूरज को प्राइवेटली लेते हैं? क्या आप ये कहते हैं कि सूरज मेरा है? क्या आप ये कहते हैं कि समुद्र मेरा है? आप नहीं कहते, क्योंकि ये तो ईश्वर सृष्टि है। तो जब सृष्टि ईश्वर के द्वारा है तो ईश्वर की सृष्टि को आप पर्सनली थोड़ी नहीं लेते हैं, क्योंकि वो तो सबका है, यूनिवर्सल लॉ के ऊपर बेस्ड है। तो उसी तरीके से आपका ये जो दुख है ये भी ईश्वर सृष्टि है, तो आप इसको पर्सनली कैसे ले सकते हैं? जब सेम परिस्थिति में ये किसी भी व्यक्ति के साथ घटित हो सकता है जो आपके साथ घटित हुआ, तो इसका मतलब ये लॉ है, ये एक ऑर्डर है। इस ऑर्डर या लॉ को किसी ने क्रिएट नहीं किया, इसलिए ये इसका मतलब ये ईश्वर सृष्टि है। और चूंकि ये ईश्वर सृष्टि है तो जिस प्रकार आप माउंटेन्स को, पर्वतों को, समुद्र को और आसमान को पर्सनली नहीं लेते हैं, वैसे इसी प्रकार आप अपने इस दुख को भी पर्सनली नहीं ले सकते। तो इसका मतलब आपके इस दुख में कोई चीज पर्सनल है ही नहीं। आपको शायद ये जान करके आश्चर्य होगा कि हर वस्तु जो भी आप फॉर्म्स देखते हैं, जो भी वस्तुएं देखते हैं इस जीवन में, वो सारी वस्तुएं ईश्वर के द्वारा ही क्रिएट की गई हैं। वो ईश्वर की ही नॉलेज है। क्यों ईश्वर की नॉलेज है? क्योंकि आप थोड़ा सा गौर करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा वो सब लॉ के ऊपर आधारित हैं, वो सब नियम के ऊपर आधारित हैं, ऑर्डर के ऊपर आधारित हैं, और उस ऑर्डर को किसी ने क्रिएट नहीं किया, अनक्रिएटेड है। यानी जीवन अपने आप को मेंटेन करने के लिए उस लॉ के सहारे चीजों को क्रिएट करता है, लॉ के रूप में अपने आप को मैनिफेस्ट करता है, अपने नेचर को अभिव्यक्त करता है। तो इसलिए सारी ही वस्तुएं जितनी भी हैं वो लॉ के ऊपर आधारित हैं, लॉ के द्वारा निर्मित हैं, लॉ के ऊपर आधारित हैं, और लॉ के आधार पर ही वो सब काम करती हैं। तो इसका मतलब लॉ ईश्वर सृष्टि है, और जो कुछ भी ईश्वर सृष्टि है उसको आप पर्सनली नहीं ले सकते। इनफैक्ट जीवन और मरण का जो ये साइकिल है, अनंत साइकिल है, ये जीवन मरण का चक्र बहुत पुराना है, चिरकाल से चला आ रहा है। इस जीवन मरण के चक्र में आप इग्नोरेंस में जीते रहते हैं, अनंत काल तक आप जीते रहते हैं। उसके बाद जब ज्ञान प्राप्त हो जाता है आपको, तो फिर जीवन मरण से मुक्ति भी अनंत काल के लिए हो जाती है। तो इस प्रकार अनंत काल तक इग्नोरेंस में आप जीते हैं, अनंत काल तक आप ज्ञान के साथ जीते हैं जब ज्ञान हो जाता है तो आपको। तो इसका मतलब ये भी एक लॉ के ऊपर आधारित है, ऑर्डर के ऊपर आधारित है। पहले जितनी इग्नोरेंस, अनंत काल तक इग्नोरेंस, फिर अनंत काल तक ज्ञान। तो इस प्रकार आप पाएंगे कि ये एक नियम के ऊपर जीवन मरण के चक्र के ऊपर आप जीवन मरण के चक्र में आप एक नियम के अनुसार जीते हैं, एक लॉ के अनुसार जीते हैं, एक ऑर्डर के अनुसार जीते हैं। तो इस प्रकार ये जीवन मरण का चक्र भी ईश्वर सृष्टि है, आपकी अपनी मर्जी से नहीं है, ये ईश्वर सृष्टि से चलता है। तो आप अपने जीवन मरण को भी पर्सनली नहीं ले सकते। आप ये नहीं कह सकते कि आपने पर्सनल पाप की वजह से जीवन मरण के चक्र में, नहीं, ये तो मूल अविद्या है। मूल अविद्या आपने थोड़ी क्रिएट की है, तो ईश्वर की प्रदत्त शक्ति है। तो ये इसे भी आप पर्सनली नहीं ले सकते। जीवन के जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनको आप पर्सनली नहीं ले सकते। जीवन का जो प्रवाह है उसको आप पर्सनली नहीं ले सकते। किसी भी चीज को आप पर्सनली नहीं ले सकते, क्योंकि ये सब ईश्वर सृष्टि है। तो आपका ये दुख भी जो है ईश्वर सृष्टि है। तो इस प्रकार जब आप ये विचार करते हैं कि आपके दिमाग में जब ये आता है कि अरे ये दुख तो व्यक्तिगत है, ये दुख बड़ा एम्बैरेसिंग है, ये तो मुझे पर्सनली ये दुख सहना है, ऐसा दुख तो किसी का नहीं है, तो फिर आप अपने ऊपर विचार कीजिए अपने दिमाग में और ये सोचिए कि क्या इसी परिस्थिति में, अगर परिस्थिति एकदम सेम होती तो क्या ये घटना जो मेरे साथ हुई ये दूसरे के साथ भी हो सकती थी? तो आप कहेंगे हाँ ये हो सकती थी। तो इसका मतलब है कि ये लॉ के ऊपर आधारित है, क्योंकि लॉ जो है वो सेम परिस्थिति में हमेशा अपने आप को रिपीट करता है। जब आप कहेंगे कि ये लॉ के ऊपर आधारित है तो आप अपने आप से प्रश्न पूछिए कि ये जो लॉ है, ये लॉ पर्सनल है कि ये लॉ यूनिवर्सल है? तो आपको पता चलेगा कि ये लॉ पर्सनल नहीं है, क्योंकि इसको आपने नहीं क्रिएट किया है। तो आपको पता चलेगा कि ये लॉ यूनिवर्सल है, ईश्वर सृष्टि है। और जब ये लॉ ईश्वर सृष्टि है तो इसका मतलब आप इसको पर्सनली नहीं ले सकते हैं, आपको इसे वस्तुनिष्ठता के साथ लेना पड़ेगा, आपको इसे ऑब्जेक्टिविटी के साथ लेना पड़ेगा। इनफैक्ट यही तो objective, this is called yoga of objectivity, यही तो वस्तुनिष्ठता के ऊपर आधारित योग है। वस्तुनिष्ठता के ऊपर आधारित जो योग होता है, इसमें हम चीजों को, अपने जीवन को पर्सनली नहीं लेते, अपने जीवन के एम्बैरेसमेंट्स को पर्सनली नहीं लेते। और जब आप अपने जीवन के एम्बैरेसमेंट्स को ईश्वर सृष्टि की तरीके से लेते हैं तो आप उसको फैक्ट की तरीके से देख पाते हैं। आप दुख है तो, लेकिन आप उसको पर्सनली नहीं लेते, आप उसको एक वस्तुनिष्ठता के साथ लेते हैं। एक जैसे समुंदर और पर्वत को आप वस्तुनिष्ठ तरीके से लेते हैं, ऑब्जेक्टिवली लेते हैं, पर्सनली नहीं लेते, वैसे अपने दुख को भी आप पर्सनली लेना बंद कर देते हैं। और जब आप अपने दुख को पर्सनली लेना बंद कर देते हैं तो इसका मतलब आप योगा ऑफ ऑब्जेक्टिविटी फॉलो कर रहे हैं, वस्तुनिष्ठता के ऊपर आधारित योगा को फॉलो कर रहे हैं। और इस वस्तुनिष्ठता के ऊपर आधारित योग की जो किरण है सूर्य की, ये जब ये सूर्य की किरण, ऑब्जेक्टिविटी की किरण जो है आपके अंतर्मन में जाती है तो आपके अंतर्मन को प्रकाश से भर देती है और सारी चीजें जिसको आप पर्सनल लेते थे वो धीरे धीरे उसको ऑब्जेक्टिविटी में बदल देती है। और इस प्रकार आप इम्पर्सनली जीना शुरू कर देते हैं। और आपको तब ये पता चलता है कि दुख है तो, लेकिन उसे पर्सनली लेने की जरूरत नहीं, एम्बैरेसमेंट है तो, लेकिन उसे पर्सनली लेने की जरूरत नहीं। और इस प्रकार आप इस प्रकार के दुख से, जिसे कि आप अब तक व्यक्तिगत समझते आए, इससे आप इसको ईश्वर सृष्टि मान करके आप इससे ऊपर उठ जाते हैं।